जंगल का सबसे बड़ा जानवर कभी भी शेर होता इच नहीं सबसे बड़ा जानवर कौन होता है लंबाई में जिराफ राइट बड़े में शायद हाथी सबसे फुर्तीला कौन होता है जीता सबसे clever कौन होता है? लेकिन सालाा इन में से कुई राजा नहीं होता ना? तो यह qualities चाहिए इने ही ने rule करने के लिए राजा कौन होता है? उस में इसी कोई quality नी, ना उचा है, ना भारी है, ना फुर्तीला है, ना clever है उसमें एक आदत है जो किसी में नहीं है उसमें एक आदा है जो किसी में नहीं है उसमें क्वालिटी है जो किसी में नहीं है इसका साले का बिलीव सिस्टम बड़ा गजब है इससे किसे ने पूछा कि तू राजा क्यों है कि तेरे में तो कैसी कोई क्वालिटी नहीं कि क्या बोलता है कि मुझे लगता है मैं राजा हूं इसलिए मैं राजा हूं मैं मुझे लगता है मैं राजा हूं अब इस बिलीव सिस्टम से होता क्या है एक्टिट्यूड चेंज होता है एक्शन बदल जाता है हाथी ने शेर को लिए देखा एंकाउंटर हुआ आखो का आमना सामना हुआ अभाथी ने अभाथी ताख़ाद वरई कि शेयर को मंसेंस अभी या अधितव में टोकर सकता है तो जो जैसा सोचता है वैसा ही अमकर या अगले एक साल में रूल कर सकते हो आपका एक्टिट्यूट चेंज हो जाएगा आपका एक्शन प्लान बदल जाएगा यू के इन रूल देस्ट मैं दावा दे सकता हूँ आपको ना ताकत चाहिए ना एजुकेशन चाहिए ना गोरा होना चाहिए ना अंग्रेजी चाहिए ना बड़े परिवार का आदमी चाहिए बस तुम्हारा एटिटूट हलगना है चाहिए कि I'm a winner, that's it. मैं आपको बता दूँ अभी अनाउस्मेंट हो जाए कि इस बाहर लीला में सो हाथी घुमरे हैं तुमको टट्टू फरक नहीं पड़ेगा अभी अनाउस्मेंट हो जाए एक शेर आ गया है बाहरे तुम्हारे दरवाजे बंद, सौला बंद कर, सो हाथी से कुछ नहीं फरक प जाए यार बात समझ में आ रही है तो बोलो हाथी अगया है